समाज में एक आम कहावत है, जो मांगे ना सो पावे ना। मतलब ये कि यदि कोई मांगे नहीं तो उसे उसका अधिकार नहीं मिलेगा। यदि वो अपने हक के लिए विद्रोह नहीं करे तो उसका हक छीन लिया जाएगा। जैन समुदाय सनातन समाज का हिस्सा, एक ऐसा समुदाय जो विद्रोह नहीं करता, जो अहिंसक है, जो सोच में भी हिंसा नहीं रखता। उस जैन समुदाय की आत्मा बसती है सम्मेद शिखर पर, क्योंकि उनके 24 तीर्थंकरों में से 20 की मोक्ष वहीं प्राप्त हुई थी। जी हाँ, झारखंड के गिरिडीह जिले में सम्मेद शिखर है एक पहाड़ पे, और सम्मेद जी शिखर में आस्था इस कदर जैन समुदाय का है कि दुनिया भर के जैन मतावलंबी वहां आकर अपनी आस्था का समर्पण करते हैं। ऐसे जैन समुदाय की इच्छा के विरुद्ध झारखंड सरकार ने वहां उस जगह को तीर्थ स्थल बनाने की घोषणा कर दी और कामकाज भी शुरू कर दिया गया। उस जगह पे होटल्स तो बनेंगे ही, और उस प्रस्तावना में है कि वहाँ पे मुर्गा, मछली, शराब, दारू, हर तरह की चीज़ों का न सिर्फ बिक्री होगा, व्यापार भी होगा। जैन समुदाय का इसी को लेकर विरोध है। लगातार जैन समुदाय इसको लेकर विरोध कर रहा है, लेकिन सरकार के कान पे जू नहीं रेंग रहा। ये विरोध सिर्फ झारखंड और उसके गिरिडीह इलाके में नहीं, बल्कि पूरे भारत में हो रहा है। मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ से लेकर के गुजरात तक इसका विरोध हो रहा है। तो क्या हेमंत सोरेन सरकार की चूलें नहीं हिलेगी सिर्फ इसलिए कि ये समुदाय अहिंसक है, हिंसा नहीं करता? इस समुदाय का कहना है कि यदि आपको पर्यटन में ही बदलना है तो इसे धार्मिक पर्यटन में बदलिए, जैसे काशी विश्वनाथ को बदला गया, अयोध्या जी को बदला गया है। और यदि जैन समुदाय ऐसा डिमांड करता है तो उसे स्वीकार क्यों ना किया जाए।
जैन समुदाय की सोच किस तरह की है, इसकी बानगी मेरे साथ हाल ही में हुआ। मैं चुनाव के दौरान गुजरात की यात्रा पर था। वहां पर एक बाबूलाल जैन जी से हमारी मुलाकात हुई और जिस तरह से गुजरात में हमारे व्यूअर्स ने मेरा सम्मान बढ़ाया, उसमें बाबूलाल जी अग्रणी थे। कई लोगों ने मुझे फूल के माले पहनाए, स्टेशन से लेकर के अपने घर पे भी, लेकिन बाबूलाल जी उसमें से थे, उन्होंने मोतियों के माले पहनाए। फिर बाद में उन्होंने हमसे कहा कि आपने पूछा नहीं कि हमने आपको गुलाब के माले क्यों नहीं पहनाए। मैं हतप्रभ था कि मैं उन्हें क्या कहता। तो उन्होंने बताया कि चूंकि फूल की पंखुड़ियों में भी कई बार कीड़े मकोड़े हो जा होते रहते हैं और जब उस फूल को कहीं फेंका जाएगा तो उस जगह पे भी कीड़े मकोड़े लगेंगे, और चूंकि उसे किसी पेड़ पौधे से तोड़ा गया है तो पीड़ा, हमारा मानना है कि कष्ट उसे भी नहीं होना चाहिए। जिस समुदाय का, जिस समुदाय की सोच ऐसी हो, उसकी भावना का किस कदर ख्याल रखा जाना चाहिए, ये सरकार के लिए चिंतन का विषय है। बाबूलाल जी की सोच ने हमें एक पंक्ति में, एक भाव में जैन समाज के उस आस्था को पूरी तरह से समझा दिया जो अहिंसा परमो धर्म की में इस कदर आस्था रखता है। उस जैन समुदाय का विरोध है सड़कों पर, लेकिन वो समुदाय उस कबीलाई समुदाय की तरह हिंसक नहीं हो सकता, वो पत्थरबाजी नहीं कर सकता, सरकार की चूल्हे पत्थरबाजी से, गोली बारूद से नहीं उड़ा सकता, तो क्या उसकी आवाज़ नहीं सुनी जाएगी? दरअसल जैन समाज के 24 तीर्थंकर में से 20, जैसे मैंने कहा कि उनकी मोक्ष की पार प्राप्ति वहीं पर हुई थी, ना सिर्फ 24 में से 20 तीर्थंकर बल्कि बड़ी संख्या में मुनिराजों ने वहीं मोक्ष प्राप्त की है। ऐसे में इस समुदाय की अथाह आस्था गिरिडीह के उस Sammed Shikharji में है। तो सवाल ये है कि किसी को इसकी अनुमति कैसे दी जा सकती है कि सम्मेद शिखर पर अय्यासी का अड्डा बना दिया जाए, वहां पर मदिरा पान हो, वहां पर बकरे काटे जाएं, मांस मच्छी खाए जाएं, मुर्गा काट करके अय्यासी की जाए, उस जगह को अय्यासी का अड्डा बना दिया जाए। हर मंदिर की, हर समुदाय के मंदिर की आस्था अलग-अलग होती है। सनातन समाज में भी दक्षिण भारत के कई मंदिरों की अपनी आस्था है, जहां कुमारी महिलाएं जो रजस्वला स्त्री नहीं जाती हैं। तो क्या सुप्रीम कोर्ट से जिस तरह से हिंदू भावनाओं को चोटिल किया गया, उसी तरीके से जैन समुदाय के भावनाओं को चोटिल किया जाएगा? क्या सरकार अदालत जाएगी और फिर इस देश की अदालत उसी ढंग से जिस तरह से टांग अड़ा देती है कुछ ऐसे मंदिरों में जिसकी आस्था है, जिस तरह से दही हांडी में टांग अड़ा देती है सुप्रीम कोर्ट, क्या उसी ढंग से टांग अड़ा दिया जाएगा? क्या सरकार इस पूरे मामले को अदालत ले जाना चाहती है, इसीलिए समुदाय को नहीं सुन रही? क्योंकि सरकार का मानना है कि हम पर्यटन बढ़ाना चाह रहे हैं। सरकार कह रही कि हम उस जगह पे सुविधाएं बढ़ाएंगे। आपकी सुविधाएं यदि हमें ऐसी नहीं चाहिए जो हमारी भावनाओं को चोटिल करे, तो आप ऐस, आप अपनी ऐसी सुविधाएं यदि हम कहते हैं कि आप अपने पास रखें, आप हमारे उस आस्था के केंद्र को अपने व्यवसाय का सेंटर क्यों बनाना चाह रहे हैं? दरअसल झारखंड में यह प्रस्ताव माना जा रहा है कि bjp के रघुवर दास सरकार के दौर में आई थी, लेकिन उस समय में से उस तरह के पर्यटन का, का प्रस्ताव नहीं था जिस तरह से इस हेमंत सोरेन के सरकार के दौरान आया है। अब ये मुद्दा गर्म होता जा रहा है। आमतौर पे माना जाता है कि बीते दिनों में वीकेंड कल्चर जो बढ़ा है उसमें लोग इन धार्मिक स्थलों को भावनाओं से अलग हट करके अय्यासी और पर्यटन का केंद्र बनाना चाहते हैं। ये चीज़ें कई ऐसी सनातनी समाज के धार्मिक स्थलों पर देखा गया कि दूसरे समुदाय के लोग भी वहाँ अय्यासी करने, मौज करने, पहाड़ के एकांत में सनातन आस्था को चोटिल करने के लिए पहुँचते हैं। तो चूंकि एक समुदाय जो विद्रोह नहीं करता, जो सबसे संयमी है, अहिंसक है, जिसकी आत्मा में ही अहिंसा है, ऐसे में श्वेतांबर और दिगंबर दोनों जैन समुदाय के लोगों ने इस पर विद्रोह किया और बड़े पैमाने पे मध्य प्रदेश से लेकर के Uttar Pradesh, झारखंड, छत्तीसगढ़, इन इलाकों में जैन समाज के लोगों ने Sammed Shikharji के मुद्दे को उठाया है और उन्हें सरकार से साफ तौर पे कह दिया है कि हम ऐसे पर्यटन को मान्यता नहीं देंगे। ये चिट्ठी भारत सरकार को लिखी गई है। भारत सरकार के जलवायु परिवर्तन मंत्री भूपेंद्र यादव ने आश्वासन दिया है कि हम जैन समुदाय की भावनाओं का सम्मान करेंगे। लेकिन झारखंड की सोरेन सरकार को क्या सूझ रहा है? क्या उसने एक कोई बड़ा सौदा कर लिया है कुछ कंपनियों से? क्या इसके पीछे भ्रष्टाचार का एक कोई बड़ा केंद्र है जिसके कारण सरकार को, हेमंत सोरेन की सरकार को ऐसा लगता है कि यदि इस प्रस्ताव को हम वापस करते हैं तो हमें करोड़ों की क्षति होती है। क्या सरकार के करोड़ों की क्षति, सरकार के घोटाला करने के इस इरादे से कुचला जाएगा जैन समुदाय की भावनाओं को? क्या जैन समुदाय के अलावा कोई ऐसा समाज होता जिस समाज में सड़कों पर पत्थरबाजी का चलन है, विद्रोह करने का चलन है, तो क्या कोई सरकार एक दिन के लिए भी इतनी हिम्मत कर सकती है? ऐसे में पूरे समाज, सनातन समाज की जिम्मेदारी है कि भारत की आत्मा में बसे महावीर जैन की के प्रति आस्था रखने वालों के प्रति आस्था रखा जाए और पूरी तरह से जो आवाज़ उज्जैन, इंदौर, भोपाल, जबलपुर से लेकर के अहमदाबाद, रांची, इन तमाम जगहों से उठ रही है, उसका साथ दिया जाए। राज्य के गवर्नर रमेश बैस ने भी को लिखी चिट्ठी में जैन समुदाय ने यह आग्रह किया है कि हमारी बात को सुनी जाए, लेकिन इनकी संख्या कम है, ये वोट बैंक नहीं है। अब तक इनकी बात इसीलिए नहीं सुनी जाती है क्योंकि इनका वोट बैंक नहीं, लेकिन इनका अर्थतंत्र मजबूत है। भारत की अर्थव्यवस्था में जैन समुदाय की बड़ी भूमिका है। भारत के प्रति समर्पण में, आस्था में इस समुदाय की बड़ी भूमिका है। तो फिर जिस देश में वोट बैंक के कारण उनकी बात सुनी जाती है जिनका इस देश के प्रति समर्पण नहीं, आस्था नहीं, भारत की सांस्कृतिक विरासत से आस्था नहीं, उसके अपेक्षा एक समुदाय जिसने अपनी पूजा पद्धति में थोड़ा बदलाव रखा है, लेकिन सनातन के प्रति उसकी आस्था, भारतीय संस्कृति के प्रति उसकी आस्था प्रचुर है, क्या उसकी भावना सरकार नहीं सुनेगी? ऐसे में ज़रूरी इस बात को लेकर के है कि पूरा जनमानस अपने जैन भाई बंधुओं के प्रति सहयोग का भावना रखे और भारत सरकार के ऊपर ये दबाव बनाए कि वो झारखंड सरकार को मजबूर करे कि Sammed Shikharji के प्रति जो आस्था है उस आस्था को बरकरार रखा जाए और किसी भी स्थिति में उनकी भावनाओं को चोटिल ना किया जाए, ये टूरिज्म प्लेस घोषित करने से रोका जाए और इसे आस्था का केंद्र बनाया जाए। ये पर्यटन का स्थल ना बन करके ये धार्मिक टूरिज्म का स्थल हो, जिस तरह से जो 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 सुविधाएं काशी विश्वनाथ या अयोध्या धाम में सरकार कर रही है, ऐसी कुछ व्यवस्था की जाए, इसकी मांग की जानी चाहिए। यदि जैन समुदाय की इस भावना को सरकार, झारखंड सरकार ने नहीं सुना तो ये माना जाएगा कि इस देश में लोकतंत्र लोकतंत्र में भीड़ तंत्र की महत्ता है और आस्था पर चोट सिर्फ अर्थतंत्र को अपने व्यक्तिगत लाभ के लिए किया जा रहा है। पूरा देश भावनात्मक रूप से महावीर जैन जी महाराज के भावनाओं के साथ है। ऐसे में उम्मीद की जानी चाहिए कि Sammed Shikharji मामले पर झारखंड सरकार अपना फैसला वापस लेगी। ये वीडियो विश्लेषण आपको कैसा लगा, इसके कंटेंट यदि आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए। यदि आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जहां पर सब्सक्राइब लिखा हुआ है रेड कलर को, उसे टच करके उसे ब्लैक कर दीजिए ताकि आप चैनल सब्सक्राइब हो पाए, और फिर उसके बगल में लगे घंटी को दबा दीजिए ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन मिल सके। और इस चैनल के परिवार में शामिल होने के लिए ज्वाइन बटन के साथ आप चैनल के सहयोगी हो सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। वंदे मातरम। जय हिंद।